हाजी रिविजन कर रहे हैं तो रिविजन में अठारों सता हूंगी जो क्रांती उसका रिविजन कर लिया हमने पिर उसके आगे किसान अंदोलन और जनजाती अंदोलन का रिविजन कर लिया आज हम देखेंगे जो उमारे प्रजामन डला अंदोलन राजस्तान के और उसके लाओ जो स्वतनतरता सेनानी राजस्तान के करांती का रिविजन करेंगे ठीक है एक्जाम पॉइंट वी से आगे 1927 में ये अखिल बारतिय देशी राजय लोग परिसद नाम की संस्ता बंबे में स्तापित की गए थी पहली चीज़ा में इसमें यह अनक नहीं है बंबे में दिवान रामचंदर इसके अध्यक्स थे इसके उपादेक्स के बात हो रही है हमारे लिए उपादेक्स इसलिए इंपोटेंट है कि हमारे जो किसाना अंदलों ने इंपोटेंट नेता थे उननीस सो अठाईस में बात करें, तो इसकी राजस्तान में इसकी एक ब्रांच बनाएगी ये राजपुताना इकाई के नाम से, राजपुताना इकाई, ये राजस्तान में इस्ताबित कीगी है, ठीक है, अब इसमें अपन देखते हैं कि उननीस सो इकतीस में, अजमेर में, अजमेर में इसका प्रथम मत दिवेशन हुआ और उसके अद्धिक्स बनाया राम नरेन चोदरी को, हमने क्या बात की जो प्रजामंडल इस्तापित किया अपने जो उत्तरदाइस आसन की स्तापना के लिए, प्रजामंडल जो इस्तापित किया उनमें 1927 में, सबसे बेले कैसे स्तापित हुए, अखिल भारती देशी राज्य लोग परिश्यत की एक नाम की संस्ता बनाया जाती है, बॉम्बे में, जिसका अद्धिक्स दिवान राम चंदर को, विजय सिंग पतिक को उसका उपादिक्स बनाया जाता है, फिरम देखते हैं, 1928 में इसकी राजपुता न काई स्ताबित की जाती है, जिसका 1931 में पर्थम दिवेशन अजमेर में होता है, राम नरेन चोदर को उसका अद्धिक्स बनाया जाता है, आगे चलते हैं अपन अगले क्यूशन में, तो इसमें आगे बात है कि कॉंग्रेस ने किस अदिवेशन में परजामंडल जो का पुरा दिवेशन था, जिसके अद्धिक्स थे सुभास चंदर बोस, तो उस अदिवेशन में कॉंग्रेस ने परजामंडल आदनू, अंदलोन को अपना समर्थन दिया था, ठीक है, आगे चलने हैं अपन अगले क्यूशन में, तो इसमें बात है कि मेवाड परजामंडल की स्तापना किसके दुबार की गए, देखो, जो मेवाड परिजामंडल है, उसकी स्तापना की गए ये 24 अपरेल 1938 को, 24 अप्रेल सचीन का बढ़ते हैं सचीन के जिनमती उन पे अपने देखते हैं कि 24 अप्रेल 1934 इसको इसकी स्तापने की जाती है और मेवाड परजामंडल में देखते हैं इसके प्रथम अध्यक्स थे बलवन सिंग में था और फिर देखते हैं मानिकेलाल परमा इसके बाद में अध्यक्स बनते हैं तो इसकी स्तापना में अपने देखते हैं कि किसके दौरा इस्तापना की गई है मानिकेलाल परमा की अब परजामंडल जो आंदूला उसमें रिविजन करना अपनको तो रिविजन में सारे जो परजामन ड़ल है उनकी स्थापना कब गब हुई है, किस साल में हुई है, किसके दोवारा की गई है, ये अपने लिए important चीज है, तो इसको हमें याद करना है, तो याद हमें करने के लिए क्या करें है, सारे के सारे एक बार इसमें देख ल कि जब हमें कक्काई नहीं आता था, क्लास में अपन जब स्कूल में सुरू सुरू में पढ़ने जाते थे, तो जब हमें कक्काई नहीं आता था, क्या पढ़ती थी? मार, क्या तोड़े जाते थे? हाड, हाड तोड़े जाते थे, मार पढ़ती थी, क्या आते थे? चक्कर, और और फिर आँखों से क्या आते थे आशू, देखों हमने क्या बात की, जब हमें कक्काई नहीं आता था, क्या पड़ती थी, मार, क्या तोड़े जाते थे, हाड, अब हाड तोड़े जाते थे, चक्कर आएंगे पहले, तो चक्कर आएंगे अपने जमीन में गिर जाएंगे, त जब कैसे हो गए आपने कपूर चंद्र पाटनी। ये इसके शंस्ता पकते। कांतिलाल शंस्ता पकते। बुंदी वाटे परजाम पंडल के। थीची ed बहुरलाल सर्राव, ये अध्यक्स, ये क्या बोलते हैं, उसको संस्ता पगए, मारवड़ वाले परजा मंदल के, हाड होती के संस्ता पगए, पंडित नैनुराम सर्मा, आशू से बात कर सकते हैं, नैन, नैन मतलब आखे, आखो से जब आशू आएंगे, तो पंडित नैनुर देखो, पहले तो ये डेट याद करनी है, 31, 34, 36, और आगे वाले जो प्रजा मंदल आएंगे, 31, 34, 36, 1938, 1949, फिर 42, 43, 45, 46, 31, 34, 36, 31, 34, 39, फिर आगे 42, 43, वो आगे याद करेंगे अभी, तो जब हमें कक्काई नहीं आता था, क्या पड़ती थी, मार, और क्या तोड़े जाते थे, हाड है, ठीक है, चक्कार आते थे, आसु आते थे, इन सब को इस तरीके से याद करना, दो च्य में से हो गया अपना वेद्दे मेगाराम, वेद्दे मेगाराम ने स्तापना गरी थी विकानेर प्रजाम डल की, और जौला, जौला से हो गया अपने जौला प्रसाद, प्रसार नहीं है, प्रसाद, जौला प्रसाद, जिग्यासू, ठीक है, यह यहाँ तक पड़ने बात की अब जैसे उसके आगे चलते हैं अपने अगला प्रजा मंदल देखो 31, 34, 36, 38 पर आगे आपने 38 में ओ मेम अब यहाँ पर देखना है ओ मेम सर्मा मत एबी सी का मतलब हम्ती होता है एबी सी मतलब एपोर एपल पिफोर वोल सी पुर केट नहीं होता एबी सी मतलब हम्ती होता है ओ मेम सर्मा मत एबी सी मतलब हम्ती होता देखो यहाँ पर में में से हो गया अपना मेवाड और इस में से हो गया अपने मानिक के लाल वर्मा ठीक है A, B, C, अलवर, बरतपुर, करोली, HMT, H से हरिनारेंड सर्मा, M से मास्टर, आधितेंदर, T से त्रिलोक, चंदर, माथूर, ओ, में, सर्मा, मत, A, B, C, मतलब, A, B, C, नहीं होता, A, B, C, मतलब, HMT होता है, ठीक है, इस तरीके से इसको आप याद करना, अब आगे चलें अपन, तो आगे देखते हैं, 1931, 36, 38, 49, 49 आगे हैं न, इसमें एक वर्ड द्यान रखना आपन को, किसी को, किसी को से तीन परजा अपने मानना परता आपको देखते हैं, उनका बच्पन का नाम क्या था, किका, किका मालोब छोटा बच्चा, गोकुल का किका, गोकुल का छोटा बच्चा को नहीं होना, अपने काना जीए, तो किसी को बता है, गोकुल का किका को नहीं है, किसी को उठाना उठा लिया अप पहले ट्रिक अपन को याँ काम मिलगने हैं कि कि का अंहले के संगाड कान्तिलाल चोथानी, थीक है, फिर आगा अपना आगया कोण कौन में को से आ गया कोटा और नैसे नैनुराम सर्मा नैनुराम सर्मा का जैसे नाम आता अपने हाडूती युगरा ये सारवला मामला न उसमें अपने कोण आते ये पंडित नैनुराम सर्मा तो को से हो गया कोटा और नैसे हो गया नैनुराम सर्मा तो इसमें होरिजोंटल चले और गो कुल को इसमें जोड़ देना बचा वा कोड़ है शिरोई में गोकुल वाई बट जिनको कमने कल देखा था कि इनको कहते राजस्तान का गांधी देखो किसी को पता है गोकुल का की का कोड़ है इस तरीके से आप इनको याद करना हुए अ प्रजामंडल के जो नाम है औरे जो इस्तापना दिवस है इस्तापना साल है वर्स है कभ इनकी स्तापना गिवी यह इस तरीक से अपने उनको याद करना है अब देखो कुम्ब के मेले में बाबु गई डूंगर पर भोगी बाबा के पास से लिए तो फिर देखते हैं अपन जो मिठा काते हुए पिली चूनडी का जालासूं मांगी भी करें तो इस तरीक से इसमें कुछ सब्द अपन को याद करने है पहला अपने कुम्ब उठा लेना कुम्ब से कुसलगड प्रजाम अंडल किस्ता अपना बहरलाल निकम द्वारा की गए कुम्ब है ना बहरलाल निकम द्वारा फिर अपने बाबु बास से हो गया बासवडा बु से बुपेंदर नात्रिवेदी हो गया बु से बुपेंदर से होगे अपने मिठालाल व्यास अब उसके बाद बात करते हैं पर पिली पिली से होगे है प्रतापगड और अपने चुनडी चुनडी से होगे चुनिलाल प्रभागर जहला से जहलावाड और मांगी से मांगी भीक से होगे मांगीलाल वहवे तो इस तरीक से याद करना अब साल के से याद करना है देखो 42 का मतलब है 1942 में इसकी स्थापना हुई है कुसलगड परजामडल की स्थापना हुई 43 में इस्थापना हुई है बास्वड़ा परजामडल की तो कुम्ब पहले आ रहा है हमलोग कुसलगड पहले आ रहा है बास्वड़ा बाद में आ रहा है चम्वालिस में आ रहा डुंगरपूल, पैंतनलिस में आ रहा अपने जेसल में उसके आगे, तो पिली के बाद में आ रहा है, इसके बाद में ये प्रतापगड और चालावाड, तो ये सारा एक क्रम से ही सेट किया गया, जो भी अपने 42, 43, 46, 46, तो क्रम से ही इसको याद करन और उनकी स्तापना कब हुई है, ये सारा अपन को याद करना, दो-चार वार पढ़ना इसको याद हो जाएगा, तो एक्जामें हो सकता है, यहां से क्यूशन आ जाए, प्रजामेंडल बहुत थोड़ा बुरिंग चेप्टर है, लेकिन इन चीजों को पढ़ने से अपना मे सतरा सितम्बर उननीस तो बैली समोता जेंटलमें एक्टिमेंट किसके बीच में हुआ, जेपुर प्रजामेंडल की तरब से आते ही रालाल सास्त्री, जेपुर में जोबनेर के रहने वाली थे, प्लस, और किस के बीच में होता है, एक जेपुर की जो रियासत है, उसकी तर हिरालाल सास्त्री तो इस समय जेपूर प्रजामंडल के उस समय क्या थे अध्यक्स थे देखो जेपूर प्रजामंडल में अपने अभी बात करी कि 1931 में सबसे पहले इसकी स्थापना होती है और किसने कपूर चंदर पार्टनी द्वारा बाद में देखते हैं जमनालाल बजा जिनको गांदी जी के पांचों पुत्र के दोर पे जाना जाता है उन्होंने फिर चरंजिलाल मिस्तर को इसका अध्यक्स बना दिया था लेकिन 1922 के समय इसके अध्यक्स थे हिरालाल सास्त्री और जेपूर जो रियासत है उसकी तरब से आते हैं मिर्जा इसमायल मिर्जा इ समयल मिर्जा इनकी नाम से नाम से आधुनिक जेपूर का निर्माता माना जाता है जैपूर रियासत के PM थे आते उस तरब से आयए धे हरलाल सास्तरी परजामडल की तरब से आया दे से फेश्कति इंके बारेमें एक ०्यान कर इक जीवन कुटिर, जीवन कुटिर नाम की एक संस्ता है, उसकी स्तापना करे थी उन्होंने, जीवन कुटिर नाम की संस्ता की स्तापना करे थी तो इसका इनकी बारे में द्यान रखना, ठीक है, जो वनस्तली विद्धापेट है टॉंक में, जो जिनमें बाली का सिक्सा के लिए गारे करती है तो बाली का सिक्सा के लिए जो ये संस्ता काम करती थी बाद में अभी जो वनस्तली विद्धापीट के नाम से जाने जाती है ठीक है जेंटलमेन एग्रिमेंट की बात किया अपने 17 सितंबर 1942 को होता हिरलाल सास्तरी मिर्जाय समयल के बीच में ये परजामंडल क जो भारत छोड़ो आंदूलन चल रहा था 1942 के टाइम पे भारत छोड़ो आंदूलन में जेपूर परजामंडल ने भाग नहीं लिया तो ये इसकी सबसे बड़ी सरती ठीक है ना तो जेंटलमेन एग्रिमेंट से लेटेट इतनी बात अपन को ध्यान रखने सारी अब उसके जेंटलमेन एग्रिमेंट होता है जेपूर परजामंडल ने कुछ से उसके कारे कर्ता थे परजामंडल के वो इससे आशन्तूष्ट होते हैं और आजाद मोर्चे का गठन करते हैं किसके नेतरतम करते हैं बाबा हरी सद्रके इसके कहते अधिक्स दे आजाद मोर्चे का और इन्होंने भारत छोड़ो अंदल में भाग लिया था जैपूर परजामेंडल की क्या असर थी कि हम भारत छोड़ो अंदल में भाग नहीं लेंगे इससे कुछ आसन तुष्ट होते हैं यह बनाते है आजाद मुर्चा और यह भाग लेते हैं ये श्के अधिक्स है अध्गस है बाकि सब यही exist23 की सब यादकरों तो कर लेना कि दॉलत दुलत आह रek partie-से राम उठा लेना यहां से राम उठा लेना यहां गुलाब उठा रहना दोलत राम ने गुलाब का इसमें पत्र के संपाधक नी थे खुँ इन्हों ने भी सताफणा ने निवहीं का निबाई है ति बात कर रहे हैं राडस्तान समाचार पत्र की तो अ क्षिप स्बीकिल 23 बयावर से fraud ये निकाला था तो उसमें जो हाडोती वाला छेतर उसकी खबरे चपती थी और इन्होंने बुंदी देसी राजी लोग परिशत्गी स्तापना की ती रिषी दत्मेता ने ठीक है तो राजस्तान समाचार पत्र के संस्तापा का रिषी दत्मेता 1923 में ब्यावर से इन्होंने एक बार निकाला सकष् mema, बुंदी प्रजामडल के ठीक है रिषी कए तो नित्ति आनंद हमेसा यहँ आनंद रेता दा और विखांगें टीनों सब्से इस तरह के सयधर ध्यानगना जो जोत्पूर प्रजामंडल उसकी स्तापना करें अधिया बहणलाल सराप में अब यह newbornे ट्रिक में गाता से जुडेवेगें इन्हों नहीं स्तापना नहीं करें ती कि इन्हों नहीं स्तापना करें ती जैनरय्यान व्यास ने मरवाड सेव człासन मारवाड सेवासंग और मारवाड देशी राज्य लोग परिशत की स्थापना करे थी, जैनारण व्यास ने, ठीक है, 1920 में जैनारण व्यास ने मारवाड सेवासंग की स्थापना की, उस मारवाड सेवासंग के दुवारा ये तोल अंदुलन चलाए गया था, मारवाड सेवास है कि एक तो क्रश्ना दिवस मनाया जाता है ुस प्रजामिडल के द्वारा इस्त पित मारवाड adesso के दुवारा तो चलाए गया सो तोले की स्थान पर असी तोले का एक सेर कर दिया था उसके खिलाब आंदूने चलाया चलाया थे तो यह थोड़ी द्यां रखने वाले बात है आगे चलते हैं पर तो जेनराण व्यास की पुस्तक हैं कौन-कौन सी कौन-कौन की उसकी किताब एक मारवाड की पोपपः भाई की पॉल और यह दो किताब हूं की और इनके दो टीन अकबार भी थे इन विद्ध में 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 वि बात है But Raind 전북 ौजोदपुर में इस्ताफना के गई ए जोग हम डिन नहीं जोड़ोप्र में गई यह लेकिन जो अपने जैसल मेर परिजामंडल है उसकी स्ताफना जेसल मेर परजामंडल की स्थापना जोधपूर में की गई बॉंबे शिरोई परजामंडल है तो शिरोई की सीमापन देखते हैं गुजरात से लगती है और बॉंबे 1960 तक जो गुजरात और महारास्टर उन दोनों को मिला कर बंबे का आ जाता था तो बंबे में स्थापना हुई है सिरोई परजामंडल की जैसल मेर परजामंडल की स्थापना है जोदपुर में द्यान रखना परजयामंदल से पत्न ये नारयनी देव वरमा उनकी पत्नि haven ये नारयनी देवि वरमा , लाक्षयेंस असपे लक्ष्मी देवी आचारी बगवती देवी विश्णोई भी मेवाड पर जामंडल से संबंदीत है जो बारत छोड़ो आंदुलन वाता उस समय नरायनी देवी वर्मा और बगवती देवी विश्णोई दोनों की दोनों जेल में जाती है ठीक है और महिमा देवी किंकर ये मार महारवाड पर जामंडल से संबंदीत है तो लक्ष्मी देवी आचारी इसका अंसर हो गया इन बागी का भी द्याहन रखना नरायनी देवी वर्मा बगवती देवी इश्णों विश्णोई और इवाड से उर महिमा देवी किंग्र महार्वाड से जोड़ी विए बीरबल य जो बिकानेर परजामंडल से समन्मदीता है इसमें एक चीज़ देखा जाता है राज सिंगि नंगर में एक जुल Means होता है तो बीरबल नामके के युवक होता है परजामंडल के डुवराण तो उसकी वहां पे एक गोली चलने से वहां पर उसके मृत्य हो जाती है, फिर उसके बाद देखा जाता है कि 17 जुलाई को, बिकानेर प्रजामंडल के द्वारा बीरबल दिवस मनाया जाता है, बी से बिकानेर, बी से बीरबल दिया रखना, 17 जुलाई को मनाया जाता है, आगे चलने इसमें बिकानेर प्रजामंड माजन, उदासर, दूद्वखारा और कांगड सबी के सबी है आगे चलते हैं इसमें मिवाड का वर्तमान सासन नामा के किताब यह जो किसने लिखी बलवन सिंग मेता जैसे 24 अप्रेल 1938 को मिवाड प्रजामाडल की स्थापना होती है इनको बनाया जाता सबसे पहले अध्यक्स यह अद्देक्स बनते हैं बुरेलाल बया यह उपादेक्स बनते हैं मानिकेलाल वर्मा इनको बनाया जाता है महामंत्री लेकिन बाद में पन देखते हैं 141 के टाइम जो मेवाड प्रजामंडल है उसके जो अध्देक्स होते हैं मानिकेलाल वर्मा बन जाते हैं तो उत्रदाई सासन की स्थापना की किस ने की है इस्थापना करने का में कारण था अपने प्रजामडल बनाने का में कारण था कि उत्रदाई सासन की स्थापना होनी चीज है सबसे पहले इस्तापना कहा होती, जहलावाड, जहलावाड में देखते हैं कि जहलावाड का राजा हरीश्चंदर, जहलावाड के राजा हरीश्चंदर ने स्वयम के नेत्रतों में प्रजामडल के इस्तापना की, ये भी अपने आप में एक इंपोटेंट चीज है, कि राज प्रजामडल की स्थापना होती है ठीक है अलोर परतपुर से मतलब नहीं सापुरा की में बात करें तो सबसे पहले राजाहरीस संद्र ने स्यम्के नेतरतों में उत्तरदाई सासन की स्थापना की राश्तापाल गटना यह गटना होती है अपने 19 जून 19 जून 1947 पुनावडा गटना यह भी 1947 यह दोनों के दोनों के गटना है किस प्रजामडल से संबंदी तो दोनों के दोनों के टना है डूंगरपुर प्रजामडल से संबंदी ते इसकी राश्तापाल गटना की बात करें तो इसमें अपने देखते हैं आपने एक चीज़ सुना बील बाली का काली भाई का नाम सुना होगा और इनके एक अध्यापक थे नाना भाई एक नाना भाई थे और एक थे स्थेंगा भाई तो अंग्रेजों द्वार इसमें देखते हैं कि जो नाना भाई उनको स्कूल से ले जाया जाता उनको पेटा जाता तो जो नाना भाई को बचाने के लिए बील बाली का जो काली भाई है दोनों सहीद हो जाते और डुंगरपूर के पास में डुंगरपूर में एक गेब सागर तालाब है गेब सागर तालाब वहां इन दोनों की मूर्तियां लगे हुए काली भाई की और नाना भाई की एक अन्य अध्याबकते बात करें रास्तापाल गटना, रास्ते में गटना हुई है, क्या गटना हुई है, नाना भाई को बचाते बचाते काली भाई भी सहीद हो जाती है, दोनों के दोनों अंग्रेजों के द्वारा सहीद हो जाते हैं, और जो गेब सागर तालाब है, डुंगरपूर में गेब सब्सक्राइब दोनों गटना है अब आगे देखते हैं सागरमल गोपा सागरमल गोपा का जैसे नाम आता तो इनको कहां जेल में यह आतना दीगे सिदी सी बात है जैसल मेर के थे राजा तो उसमें रैसल मेर का राजा जवार सिंग जवार सिंग राजा था 1946 का टाइम है जेल में इनको इतनी ज़्यादा यातना दीगे कि उनकी वहीं पर मृत्ति हो जाती है अब सागरमल गोपा की बात करें फिर उनकी मृत्ति हो जाती है त जाते हैं 243 में इनकी मृत्य हो जिती है। गुपाल स्वरूप पातक आओब बनाया जाते है। गुपाल स्ागर्मना कवपा है। नहीं। 1 आजधी के दिवाने। तीषरी किताब है ए रगुनात सिंग्ह का मुगदम्य। रगुनाथ सिंग का मुकदमा हमने बात की सागरमल को पाकी कौन सी चेल में कहा है यात ना दी कि ये जेसल मेर में जमार सिंग के समय उननी सो चैलिस में गुपाल सुरू पाठक आयोग बनाये गया इनकी किताबें जेसल मेर का गुंडाराज आजादी के दिवाने रगुनाथ सिंग का मुकदमा ये अपन को बाते द्यान रखनी है आगे चले हैं अपने कौन सा हत्याकांड अब देखो परजामंडल से रिल्टेट सारी काम की बाते अपने एक्जाम पॉंट ओफिस से सारी बाते कर लिए अब अपने क्रांतिकारी स्वत्मतरा सेनानी राज्तान के उनके बारे में बात करें तो एक तरफ हत्याकांड है और एक तरफ कौन से क्रांतिकारी का नाम किस हत्याकांड निमेज, निमेज से मतलब मेज, निमेज, यहाँ पे मेज नहीं है, तो मैं नहीं बैटूँगा, क्यों, सेड़ जी है, तो सेड़ जी कहां बैटेंगे, सेड़ जी तो कहां बैटेंगे, मेज पे बैटेंगे, इस तरीक से इनको लिंक कर ले ना, मेज मतलब सेड़ जी, और मेज से अरजुलाल सेटी शेट जी मेज पर बैठेंगे और बचा कौन ईस्में जेल एक तरब जेल एक तरब क्रांतिकारी तो कौन सी जेल में कौन से क्रांतिकार को रखा यह भी कुष्ण आता है इसमें ठीक है टोडगर जेल कल अपने कल की क्लास में देखा था कि करांतिकारी गतिविदियो में लिप्त होने के कारण जो विजे सिंग पतिक है जिनका वास्टविक नाम भूप सिंग है उनको विजे इस टोडगर जेल पर रखा गया था अजमेर वाली टोडगर जेल में वेलूर, वेलूर में रखा गया था अर्जुनलाल सेटी को, इसको ऐसे द्यान रखना, जेपूर के राजा थे, मादो सिंग सेटी थे, तो मादो सिंग सेटी थे, तो मादो सिंग सेटी ने इनको कहा कि, तो तुम्हारे को चोमु का जिलादीस बना देते हैं, चोमु का कलेक् निकालेगा, तो, जो मादो सिंह था, उसने क्या दे सोचा, कि अर्जुलाल सेटी वेला ही बचा है, तो इसको नोक्री लगा देते हैं, लेकर अर्जुलाल सेटी नहीं रहा है, हम नोक्री नहीं करते हैं, कुल इमलागे बाद हुई, तो अटगर जेल में विजै सिंग पतिक, वेलूर, वेले नहीं बैठे हैं, आप सोच रहें, वेले बैठे हैं, लेकिना हम वेले नहीं बैठे हैं, तो वेलूर जेल से हो गए अपने अरजुलाल सेटी, बरेली, तो बरेली में हो गए अपने परताप सिंग बारट, और हजारी बाग, जो बाग है, हजारा बाग, हजार रगना केसरे सिंग बारत के पैसे पुत्र है यह पुत्र है इसमें भी ध्यान रेने वाले बात है अब थोड़ा आगे चले यह किस नहीं कहा कि यदि में नोकरी करूंगा तो अंग्रेज़ों को बारत से बाहर को निकालेगा अभी अपने बात किये कि अर्जुनलाल सेटी का पाट साला रादस्तान का प्रंथम क्रांतिकारी का आ जाता है अर्जुनलाल सेटी को जेपुर में जेन वर्दमान पाट साला के स्थापना की जहांपे जो क्रांतिकारी वगरा थे उनकी पाट साला वगरा माने जाती है ठीक है उस तरीके से और केसरी सिंग बारत की बात करें ये सेंटे जूरावर सिंग भारत ऐा पूछा जाता कि कून से कुन से करांतिकार इह अधिविजी का दिविदियू में लिफती था पूरर परणतिकारी के इनको में लिफत था केसरी सिंग बारत के बारे में सारे है बात करें मेवाड में सज्ञन कीर्थी सुधारग नाम का एक सब्ताइक हर सब्ताज जो छपने वाड़ा का अकभार था वह किसमा राना कि समय तो सज्जन से उठा लेना है यापके सजन सिंग सब्सक्रायद्वेस अकभार वह चप्ता था में राडस्तान आते हैं करोली के राजा मदनपाल के निमंतरन पर ऐस видел ने болगा ठीकर राजा मुझे राजा राजा के निमंतरन पर पर सबसे पहले राडस्तान आते hadi द्यानृंद सरस्वती द्वारा प्रोप कारिनी सभाकी इस्थापना की गई'RE रधकरिए उध्यपुर में विपस्पAccarda ओद लुष हुपका sitting अजमेर दे अजमेर में की मृती होती है एक बाड ये भी एक में antisारस्वती की मृत्यी doma राज्य की निस्टूरता और जेल में अन्याई के खिलाब बूकरताल के करन पहले बाद देखना मारवाड लोग परिसाट के नेता है उनकी मृत्व होती है 19チू 1992 को को थे, बालमकुंद बिस्सा, जिनका famous है किस्सा, उनका किस्सा क्या famous है, कि उन्होंने जेल में جो अन्याई के खिलाब बूग अर्टाल कर दीती, बाद में एनकी मृत्य हो जाती है वहां, ठीक है, तो बाल्मकुन्द मुस्सा का नाम दियानकना जवाहर खादी बंदार जवाहर खादी बंदार की इन्होने स्थापने की थी चूँकि जेल में इनकी मृत्य हो गे थी इन्इसली इनको कहा जता है राजस्तान का जतिन दास एक विटती हो रहे बालक्रशन कोल बालक्रशन कोल इनकी अजमेर में अजमेर में इन्होंने भूकरताल कीती लिए इनकी मृत्यों नहीं नहीं थी बालक्रशन से यहां दिया रखना कि बालक्रशन कोल तो अजमेर में भूकरताल कीती इन्होंने और बालमकुल विस्सा के बारे में बात करें तो इन्होंने जवा लोड होल्डिंग पर वर्धमान इसकूल आ गया वर्धमान इसकूल जेपरवाडा उसके किस विद्धारती ने बंब भैगा था यहां पर वहांसे ट्रेणिंग ली ती अर्जुनाल सेटी ने विद्धा लेके स्थापने तवी ती और वांसे जो कैसरी सिंग भारत उनके रागनरेन चोद्री दुवरा और हरी भाय किंकर दुवरा किया गया था कौन सी जगह यहां पर किया गया इनका जो बात करें किस तापना तो देख्थें 1919 मेn तो जो राड़स्तान सेवासंग की स्थापना कियी थी वर्दा वर्दा महरास्ट्रो में तो इसका अंसर तो हो गया वर्दा महरास्ट्रो में लेकिन एक जरूरी चीज दिया रखने है कि 1919 में फिर इस शंस्ता को अजमेर तो लादस्तान शीवासन की स्थापना, इस स्थानादरित कर दिया था। में प्रतमा दिवैसन दिल्ली में होता इस्तापना किस ने करिए जम्नालाल बजाज शिकर के रहने वा लग जम्नालाल बजाज ने इसकी इस्तापना करिए और अपने जम्नालाल बजाज के बारे में देखें तो इनको कहा जाता है गांधी जी गन्धी जी का पांचवा पुतर ये ना आया हो है कि गन्धी जी के पुतर के दोर कि इंख को जाना जयता है। और इंको गुलाम नमबर 4 भी कहा जाता है गुलाम नमबर 4 देखो जम राजपुताना मद्यबारत सभा या राजस्तान मद्यबारत सभा किस साल होती है 1919 में होती है दिल्ली मिस्का प्रथाम अधिवेशन होता है जमनलाल बजाज के तुबार इसकी साल होती है कुलमला के अपने बात करी कि जो क्रांती वगेरा सारी बात है अपने देख ली मोडनिस्ट्री पढ़ रहे हैं प्रजामंडल और सुतंतरत सेना ने आज अपने पढ़ लिए अब इसमें जो मोडनिस्ट्री में अपना एक चेप्टर पढ़ा है जो बचा हुआ है एक ही करण अपने अगली क्लास में कर लेंगे फिर अपने जो मेडायोल इस्ट्री राजा माराजा उनके बारे में उनको रिवाइस करेंगे तो जल्दी-जल्दी कोशिस कर रहेंगे आपके एक्जाम से पहले सारा अपना रिवाइस हो जाए ठीक है तो आप अब ज्यादा कुछ मत कर जो पड़ाओ आपका उसका रिवाइस करो टेस्ट दो ठीक ना थेंक्यू